यूरोप एक बहुत ही ज़्यादा ठंडा इलाका है। वहाँ पे लोगों को गर्म होने गर्म रहने की आवश्यकता होती है, गर्म पानी से नहाने की आवश्यकता होती है, गर्म पानी पीने की आवश्यकता होती है। बट आज क्या हो रहा है वहाँ पे यूरोप में, चाहे कोई आदमी गरीब हो, अमीर हो, मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करता हो, सभी को ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है कि वहाँ पे लोगों को ठंडे पानी से नहाना पड़ रहा है। वहाँ पे स्ट्रीट लाइट जलना बंद हो गई हैं। वहाँ पर जो बाहर शॉप्स के बाहर बिलबोर्ड लगे होते हैं वहाँ पर लाइट जलाना बैन कर दिया गया है। स्विमिंग पूल में पानी गर्म करना बैन कर दिया गया है। तो ऐसी प्रॉब्लम यूरोप वासियों को फेस करनी पड़ रही है। फेसबुक ने अपने फेसबुक ने ग्यारह हज़ार लोगों को जॉब से निकाल दिया, अमेजॉन ने दस हज़ार लोगों को जॉब से निकाल दिया एंड ऐसे ही एच पी ने छः हज़ार लोगों को जॉब से निकाल दिया। तो ये हो क्यों रहा है, आज इस पर हम डिस्कस करेंगे कि ये सब प्रॉब्लम का क्या कारण है, क्या रीज़न है जिसके वजह से ये सब प्रॉब्लम हो रही है। तो ये प्रॉब्लम समझने के लिए आपको स्टेप टू स्टेप कुछ चीज़ों को समझना पड़ेगा, बेसिक चीज़ें हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आज पूरा आपको मैं डिटेल में बताऊंगा कि ये सब क्यों हो रहा है एंड इसका रीज़न क्या है, सब मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। तो सबसे पहले बात करते हैं जी डी पी की। जी डी पी बहुत सारे लोगों को पता नहीं होगा, मैं आपको बताता हूँ जी डी पी क्या होती है। एक मॉल से अपन एक एग्जांपल लेते हैं कि मॉल में चाहे वो हेयर बार्बर की शॉप लगी हो मॉल में, मूवी टिकट्स हों या फिर कपड़े बिक रहे हों या बुक्स बिक रही हों, तो एक मॉल में ये सब जो भी दिन में सामान बेचे जा रहे हैं या जो भी सामान प्रोड्यूस हो रहा है, सर्विसेज, गुड्स जो भी एक मॉल में प्रोड्यूस हो रही है एक दिन में, तो वो उस एक दिन की जी डी पी होगी इस देश की। उन सभी प्रोडक्ट का जो भी प्रोडक्ट बिक रहे हैं, बाल काटने से लेके साड़ी बेचने से लेके बुक बेचने से लेके मूवी टिकट के पैसे तक, ये सबको अगर इकट्ठा किया जाए, मिलाया जाए, जोड़ा जाए, तो ये उस मॉल की एक दिन की जी डी पी होगी। और ये एक साल का मिलाया जाए तो ये एक साल की जी डी पी होगी। तो वैसे ही अब देश से समझते हैं कि किसी भी कंट्री की बाउंड्री के अंदर, किसी भी कंट्री के बाउंड्री के अंदर जो भी गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हो रहे हैं उन सभी को जोड़ा जाता है तो वो उस देश की जी डी पी होती है। तो यह है जी डी पी। Then बात करते हैं मंदी की। मंदी क्या होती है? मंदी क्या होती है? जब हम ज़्यादा चीज़ें खरीदते हैं तो जी डी पी ऊपर जाती है। जी डी पी का आपको समझा चुका मैं, बट फिर से बताता हूँ कि जो हम जब ज़्यादा चीज़ें खरीदते हैं, मतलब हमारी जो डिमांड जब बढ़ती है तो जी डी पी ऊपर जाती है। बेसिक सी बात है कि अगर किसी मॉल में हम लोग ज़्यादा सामान खरीदेंगे, मतलब लोग जाएंगे ज़्यादा सामान खरीदेंगे तो उस मॉल की जी डी पी बढ़ेगी, या कंट्री में ज़्यादा सामान बिकेगा तो उसकी जी डी पी बढ़ेगी। और कम खरीदेंगे तो जी डी पी डाउन जाएगी, कम खरीदेंगे तो जी डी पी डाउन डाउन जाएगी। तो जी डी पी क्या मतलब कि जब हम ज़्यादा सामान खरीदते हैं अपनी कंट्री के अंदर तो वो क्या होती है, हमारे देश की जी डी पी बढ़ती है। एंड कम सामान खरीदते हैं तो देश की जी डी पी घटती है। एंड अगर ये छः महीने तक लगातार होता है ऐसे काम, मतलब छः महीने तक देश की जी डी पी घट रही है, पहले महीने भी घटी, दूसरे महीने भी घटी, तीसरे महीने भी घटी, चौथे, पांचवें, छठवें महीने अगर देश की जी डी पी घटती है तो इसको कहते हैं मंदी।
एंड अगर यही अगर तीन साल तक रेगुलर होता है कि जीडीपी रेगुलर घटती है, बैक टू बैक घटती है जीडीपी तीन साल तक, तो इसे कहते हैं डिप्रेशन। बट ये आज तक पूरे अभी तक मात्र एक बार हुआ है सन नाइनटीन थर्टी में, उन्नीस सौ तीस में मात्र एक बार हुआ है क्या डिप्रेशन, एक बार हुआ। बट मंदी अगर छः महीने में, अभी मंदी तो अभी चल ही रही है, और जीडीपी अगर छः महीने तक लगातार गिरती है तो ये उस देश की मंदी कहलाती है। तो मंदी से आप समझ गए मतलब, और जीडीपी का मतलब भी आप समझ गए। Then इसके बाद बात करते हैं अपन डिमांड एंड सप्लाई की, कि डिमांड एंड सप्लाई क्या है कि मॉल में अगर ज़्यादा भीड़ है, ज़्यादा भीड़ है तो ज़्यादा प्रॉफिट होगा, ज़्यादा प्रॉफिट होगा तो ज़्यादा स्टाफ उनको रखना पड़ेगा काम करने के लिए। बट अगर यहीं कम भीड़ है, कम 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 भीड़ होगा तो कम सामान बिकेगा, कम सामान बिकेगा तो कम प्रॉफिट होगा मॉल को, एंड कम प्रॉफिट होगा तो क्या होगा, मॉल के पास उतना पास पैसा नहीं होगा अपने स्टाफ को पैसे देने के लिए, तो वो क्या करेगा, मॉल से अपने स्टाफ उनको धीरे धीरे करके बाहर निकालेगा, और अगर ज़्यादा प्रॉफिट होगा तो धीरे धीरे करके मॉल में वापस लाएगा। तो ये होती है डिमांड एंड सप्लाई। फिर से बता दूं कि ज़्यादा भीड़ ज़्यादा प्रॉफिट तो ज़्यादा स्टाफ, एंड कम भीड़ कम प्रॉफिट तो कम स्टॉक, यह है डिमांड एंड सप्लाई। फिर अब बात करते हैं इन्फ्लेशन की, मतलब महंगाई क्या होती है। जब डिमांड बढ़ती है तो सप्लाई, और डिमांड बढ़ती है और सप्लाई घटती है। जब हम किसी चीज़ की ज़्यादा डिमांड हो जाती है एंड उसकी सप्लाई घटती है तो उसे महंगाई कहते हैं। चाहिए मतलब एक एग्जांपल देता हूँ कि आपके आपकी दुकान में, मतलब आपके एरिया में सिर्फ आपके पास ही क्या है, आपके पास ही प्याज की दुकान है, मतलब पूरे एरिया में आप ही प्याज बेचते हो, एंड लोगों को चाहिए पचास किलो प्याज, एंड आपके पास है ओनली तीस किलो प्याज। तो आप क्या करोगे, उस प्याज की कीमत बढ़ा दोगे ताकि लोग खरीदें। लोगों को खरीदना पड़ेगा ही, मतलब उनकी मजबूरी है। एंड अगर आप ज़्यादा प्याज ज़्यादा प्याज नहीं है आपके पास तो आप क्या करोगे, प्याज की वैल्यू बढ़ा दोगे, कीमत बढ़ा दोगे, तो उससे क्या होगी, महंगाई बढ़ जाएगी। तो ये होता है डिमांड अगर बढ़ती है तो सप्लाई घट जाती है, ये है महंगाई। एंड अगर डिमांड कम होती है एंड सप्लाई बढ़ती है, जैसे कि आपके पास पचास किलो प्याज है एंड डिमांड क्या है मात्र तीस किलो की, तो उसमें कीमतें क्या हो जाएंगी, घट जाएंगी। कि अगर आप कीमत कम करोगे तो आपको ज़्यादा पैसा मुनाफा होगा या फिर आपकी सामान बिक जाएगा, सप्लाई हो जाएगी। ये होता है डिमांड एंड सप्लाई। तो आप समझोगे ये सब बता क्यों रहा हूँ, इसका मैं लास्ट में आपको बताऊंगा कि ये सब मैं आपको समझा क्यों रहा हूँ। तो आपको जैसे कि एक और एग्जांपल देता हूँ कि ये कुछ सिचुएशन वाइज भी होता है हमेशा। जैसे कोविड के टाइम में, कोविड के टाइम में क्या होता कि जो दवाइयाँ हो दवाइयाँ थी, जो सब्जी थी, उनकी डिमांड बढ़ गई थी, क्योंकि उस चीज़ की लोगों को ज़रूरत थी। जिस चीज़ की लोगों को ज़रूरत होती है उसकी डिमांड बढ़ जाती है एंड एंड सप्लाई कम होती है तो महंगाई हो जाती है। अब लोगों के पास मतलब जो दुकान जिसके पास से लोग खरीदते हैं उसके पास है तो नहीं मात्रा ज़्यादा उतनी देने लायक, डिमांड ज़्यादा सप्लाई कम है, तो उससे क्या हो रही थी, दवाइयाँ कम थी एंड डिमांड ज़्यादा थी तो दवाइयों की कीमत बढ़ गई। बट होटल्स क्या थे, होटल्स पर्याप्त थे उस टाइम कहने के हिसाब से, बट होटल किसी को जाना नहीं था रुकने के लिए या किसी अदर रीज़न से। तो क्या हो रहा था, होटल की रुकने की जो कीमत थी, जो रुपए वो लेते थे, जैसे पहले एक हज़ार लेते थे तो वो पाँच सौ कर दिया गया था। तो उसे कहते हैं कि डिमांड कम हुई होटल की तो सप, सप्लाई ज़्यादा है बट डिमांड कम है, तो उससे क्या होगी, कीमत गिर जाएगी। यह है डिमांड एंड सप्लाई का सिंपल सा उदाहरण। Then अब बात करते हैं करंट सिचुएशन की। ये सब तो बताया मैंने, अब करंट सिचुएशन क्या चल रही है देश में। करंट सिचुएशन एक कोविड के टाइम तो वैसे भी सभी देश पीड़ित थे, किससे, महंगाई से एंड मंदी से भी कहना चाहिए। तो कोविड के टाइम ये सब हुआ, लॉकडाउन की वजह से क्या हुआ कि अपने पास स्टॉक तो बहुत ज़्यादा हो गया, हर चीज़ का स्टॉक अपने पास ज़्यादा हो गया, बट वो आ, सरकार ने उसको दान कर दी तो वो धीरे धीरे ख़त्म भी होता गया। बट जब लॉकडाउन ख़त्म हुआ तो अपने पास सप्लाई कम थी, मतलब अपने पास स्टॉक कम था एंड लोगों की डिमांड ज़्यादा थी, क्योंकि लोग क्या थे, लॉकडाउन के समय कुछ सामान खरीद नहीं पा रहे थे, कुछ चीज़ें वो यूज़ नहीं कर पा रहे थे, तो वो लोग खरीद भी नहीं पा रहे थे। बट जैसे ही लॉकडाउन ख़त्म हुआ, हर एक कंट्री में जैसे ही लॉकडाउन ख़त्म हुआ तो सभी लोग सामान की तरफ टूट पड़े, सभी लोग सामान की तरफ टूट पड़े, तो डिमांड ज़्यादा हुई और सप्लाई कम हुई। क्या हुआ, डिमांड ज़्यादा हुई और सप्लाई कम हुई, जिससे सामान तो जल्दी बिक गया बट सप्लाई कम होने की वजह से क्या हुआ कि लोगों ने महंगाई बढ़ा दी। जो सामान बेच रहा था उसने क्या करी, महंगाई बढ़ा दी। तो ये हुआ लॉकडाउन के बाद, ठीक है, जिससे क्या हो गई, महंगाई आई। अभी भी महंगाई को थोड़ी बहुत कहीं चल रही है, लोगों को पेट्रोल महंगा लग रहा है, किसी को सब्जी महंगी लग रही है, किसी को अदर चीज़ें महंगी लग रही है। तो लॉकडाउन के बाद डिमांड एकदम से बढ़ी और सप्लाई कम हो गई, जिससे सारे देशों में क्या आ गई, महंगाई आ गई, महंगाई बढ़ गई। कोविड टाइम हर एक देश स्ट्रगल कर रहा था, कुछ महंगाई से स्ट्रगल कर रहे थे, कुछ अदर चीज़ों से स्ट्रगल कर रहे थे। तो महंगाई की वजह से अपना देश इंडिया भी बहुत ज़्यादा स्ट्रगल किया है। एंड इसके बाद एक और क्राइसिस आ गया, यूक्रेन और रसिया का वॉर। यूक्रेन रसिया के वॉर की वजह से क्या हुआ, यूक्रेन रसिया के वॉर की वजह से बहुत सारे देश यूक्रेन के साइड में थे, तो जितने भी वेस्टर्न देश थे उन्होंने क्या किया, रसिया के रसिया एक बहुत ही बड़ा उत्पादक है का ऑयल एंड गैस का, स्पेशली गैस का बहुत ही बड़ा उत्पादक देश है रसिया। तो वेस्टर्न कंट्रीज ने क्या किया कि जित बैन लगा दिया गैस एंड ऑयल के इंपोर्ट इंपोर्ट पर बैन लगा दिया कि रसिया से कोई भी इंपोर्ट नहीं करेगा ऑयल एंड गैस। तो क्या हुआ, जिसके वजह से रसिया को मतलब यूक्रेन रसिया के वॉर के वजह से रसिया पर बैन लगा दिया गया कि हम लोग आपके यहाँ से ऑयल एंड गैस नहीं खरीद खरीदेंगे। लोगों को क्या लग रहा था, मतलब कंट्रीज को क्या लग रहा था कि ये उनके लिए एक सजा है वेस्टर्न कंट्रीज को, कि ये रसिया को वो लोग सजा दे रहे हैं या सबक सिखा रहे हैं। तो ये उन्होंने कर दिया, रसिया रसिया पर उन्होंने सेंटेक्स सेंसेक्शन लगा दिए एंड सभी कंट्रीज को ये चेतावनी दे दी कि कोई भी अगर कोई भी अगर रसिया से कुछ भी प्रकार से संबंध बनाता है, ऑयल एंड गैस लेता है, तो उन पर भी सेंसेक्शन लगा दिया जाएगा, जिससे बहुत सारे देशों ने, मतलब सभी देशों ने एक्सेप्ट भारत, भारत का अलग डिसीजन था, डिस्कशन जो भी है उनके बीच वो अलग डिस्कशन है, उसे बाद में डिसाइड, बाद में अपन बात करेंगे उस चीज़ पर। तो भारत तो अभी भी लेता है और पहले भी लेता था जब ये बैन था, फिर भी भारत अलग ही कंट्री यार, अपने देश सबसे अलग चलता है। तो सेंसेक्शन लगा दिया जाएगा, जिसकी वजह से सभी लोगों ने बंद कर दिया रसिया से क्या करना, oil and oil and gas import करना, ठीक है। अब क्या हुआ कि ऑयल एंड गैस तो आना बंद हो गई रसिया से, एंड रसिया ने भी क्या किया, अपनी पाइपलाइन बंद कर दी जहाँ से वो गैस एंड ऑयल सप्लाई करते थे, और कहा कि जब तक सेंसेक्शन नहीं हटेंगे हम भी ये पाइपलाइन नहीं खोलेंगे। सिंपल, जैसी करनी वैसी भरनी। तो क्या हुआ उसकी वजह से कि यूरोप जो ठंडा प्रदेश है उसको क्या चाहिए, यूरोप को चाहिए अपने आप को गर्म रखने के लिए, अपनी एनर्जी चलाने के लिए, चाहे वो किसी भी बिजली उत्पादन करने के लिए या खाना बनाने के लिए, पानी गर्म करने के लिए, जो भी उनकी डेली यूज में चौंतीस परसेंट योगदान उनका गैसों का होता है। सबसे बड़ा सबसे ज़्यादा वही अपने पास गैस मंगाता है दूसरे देशों से, तो और सबसे ज़्यादा गैस सिर्फ यूक्रेन के पास है, एंड सबसे ज़्यादा ज़रूरत है यूरोप को। तो यूरोप ने ही बैन लगा दिया किसके ऊपर, रसिया के ऊपर, कि हम तुम्हारी गैस नहीं लेंगे। एंड रसिया भी अपने अलग चुनाव में कि भाई मत लो, हम भी हमको भी नहीं देना, हमारे पास तो भारत है, हम उसको एक्सपोर्ट करेंगे, सब करेंगे। तो उसके वजह से हुआ कि यूरोप के पास गैस आना बंद हो गई। अब गैस आना बंद हो गई तो यूरोप वाले क्या कर रहे हैं, ना बिजली उत्पादित कर पा रहे हैं, ना वो कुछ और चीज़ कर पा रहे हैं, क्योंकि हर एक देश में ना क्या पावर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, है एनर्जी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, और एनर्जी उनके यहाँ उत्पादित होना बंद ही हो गई है। एंड जिसकी वजह से यूरोप में हो गई है महंगाई ज़्यादा, यूरोप में महंगाई ज़्यादा हो गई है, हर चीज़ की महंगाई बढ़ गई है। एंड यूरोप वाले पानी पानी के लिए तरस गए हैं या एनर्जी के लिए तरस गए हैं, उनके पास बिजली नहीं है, उनके पास पानी गर्म करने का संसाधन नहीं है, उनके पास खाना गर्म करने का संसाधन नहीं है। बहुत ही ज़्यादा क्राइसिस है यूरोप में। किस वजह से? यूक्रेन एंड रशिया वॉर के वजह से। यूक्रेन और रशिया के वॉर में यूरोप बीच में घुसा और अपने पैर में कुल्हाड़ी मार लिया। एंड यूरोप में अब क्राइसिस छा गए हैं, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रहा है। एंड मैक्सिमम जो बड़ी बड़ी कंपनीज हैं वो यूरोप साइड से बिलोंग करती हैं। तो क्या हुआ, अभी हर एक दो हज़ार तेईस में सभी देशों में मंदी आने वाली है एंड आ चुकी है। एंड ये मंदी बहुत लंबे टाइम तक रहेगी और मंदी के टाइम में कोई भी कंट्री ज़्यादा जॉब नहीं दे पाएगी। जैसे कि सभी को पता है, शुरू में ही मैंने बता चुका था कि Facebook, Amazon, Twitter, H P and सभी लोग अपनी अपनी जॉब से लोगों को भगा रहे हैं, निकाल रहे हैं। यहाँ पर बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो लोग मात्र एक दो दिन ज्वाइन हुए करे हुआ था कंपनीज को, उन्होंने भगा दिया गया, निकाल दिया गया। लोगों की सालों की मेहनत, सालों लाखों रुपए खर्च करके वो कंपनी ज्वाइन कर रहे हैं एंड उन्हें कंपनी से निकाल दिया जा रहा है। हमारे यहाँ टेक महिंद्रा एंड विप्रो ने तो ऐसा नहीं किया है, मतलब किसी को जॉब से नहीं निकाला है, बट उन्होंने आगे जो जॉब आने वाली लगने वाली उनके लेटर जो गए थे उनको बंद कर दिया गया, मतलब रोक दिया गया कि अभी आपकी जॉब नहीं लगेगी। सभी ने क्या किया, जॉब से निकाल दिया। उसका सबसे बड़ा रीज़न है मंदी। दो हज़ार तेईस में सभी देशों को बहुत बड़ी मंदी का सामना करना पड़ रहा है एंड आगे जाकर भी बहुत ही ज़्यादा तेज मंदी आने वाली है।
लोग क्या कर रहे हैं, प्रोडक्ट यूज़ नहीं कर पा रहे हैं लोग, मंदी के वजह से लोग प्रोडक्ट खरीद नहीं पा रहे हैं। एंड जब किसी कोई इंसान प्रोडक्ट खरीद नहीं पाएगा तो कंपनी का प्रॉफिट कैसे होगा, और कंपनी का प्रॉफिट नहीं होगा तो वो लोग कैसे एम्प्लॉय हायर करेंगे एंड एम्प्लॉय को खर्चा देंगे। तो ये है मेन रीज़न क्या कि पूरे ऑल ओवर कंट्रीज़ में, मतलब ऑल ओवर वर्ल्ड में मंदी बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम है। किसकी वजह से? एक कोविड की वजह से मंदी आई, then second Ukraine Russia war पूरे कंट्री में मंदी लेकर आ गया। यूरोप में नब्बे देशों को बहुत ही ज़्यादा मंदी मंदी का सामना करना पड़ेगा, जिससे उनको हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो सकते हैं, ये एक्सपर्ट्स का कहना है। तो सभी पूरी मंदी पूरी जितनी भी जॉब निकाल रहे हैं, जॉब कैंसिल कर रहे हैं, इसका सबसे बड़ा कारण है मंदी। तो अब तो आप समझ गए हो कि क्या कारण है कि यूरोप इतना तरस रहा है पानी पानी के लिए, एंड जितनी भी कंट्रीज है वहाँ पे मंदी आई। मंदी का कारण है यूक्रेन रशिया वॉर और कोविड के बाद के रिजल्ट। अभी भी चीन में बहुत सारे कोविड के केस बढ़ रहे हैं, तो चीन की बहुत ज़्यादा हालत ख़राब होने वाली है। यही था आज के वीडियो में कि कैसे अनएम्प्लॉयमेंट घट रही है एंड अनएम्प्लॉयमेंट अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रही है और लोग मंदी का शिकार कैसे हुए, यह है मेन रीज़न। किसी को वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कमेंट शेयर करना एंड ऐसे वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। जय हिंद, जय भारत।